neet paper leak मामले में रोजाना नए खुलासे हो रहे हैं। एक तरफ जांच एजेंसी अपने काम में जुट गई है तो दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद आज neet की री एग्जामिनेशन प्रक्रिया पूरी हुई। जानकारों और सूत्रों की माने तो पेपर लीक के इस नेटवर्क को लेकर अभी कई और खुलासे होने हैं और इसी वजह से जांच एजेंसियों ने साइंटिफिक एविडेंस जुटाने के लिए पहल शुरू कर दी है।
क्या neet के गुनाहगारों के खिलाफ पक्के सबूत जुटाने की सबसे बड़ी तैयारी हो चुकी है? क्या पेपर लीक मामले में अब तक का सबसे विस्फोटक खुलासा होने वाला है? क्या 19 गिरफ्तारी के बाद पेपर लीक नेक्सस के कई और नाम एक्सपोज होने वाले हैं? neet paper leak मामले में अब तक कैसे, क्या और कब हुआ, इसकी एक एक डिटेल रिपोर्ट जल्द देश के सामने आ सकती है। जानकारी के अनुसार bihar पुलिस अब सॉल्वर गैंग का नार्को टेस्ट और ब्रेन मैपिंग करने पर विचार कर रही है। अगर ऐसा होता है तो देश भर में पेपर लीक का पूरा पैटर्न, सियासी, तेजस्वी और गेस्ट हाउस कनेक्शन, गिरोह का पैन इंडिया नेटवर्क और मेंबर्स के साथ साथ कई सफेदपोश और जिम्मेदार लोगों की मिलीभगत को लेकर चौंकाने वाले खुलासे हो सकते हैं। हालांकि EOU की तरफ से इस मामले की एक डिटेल जांच रिपोर्ट शिक्षा मंत्रालय को सौंप दी गई है, लेकिन पुलिस और जांच एजेंसियों को शक है कि अब भी आरोपियों ने इस नेक्सस को लेकर पूरा सच पुलिस के सामने नहीं रखा है। माना जा रहा है कि पेपर लीक नेटवर्क की जड़ें काफी गहरी हैं। हालांकि अब तक की जांच में गिरफ्तार आरोपियों का एक दूसरे से कनेक्शन सामने आया है। क्वेश्चन पेपर के लीक होने से लेकर अभ्यर्थियों तक पहुंचने के पूरे पैटर्न पर भी कई खुलासे हुए हैं, लेकिन पुलिस इस मामले में कोई गुंजाइश नहीं छोड़ना चाहती, जिसकी वजह से नार्को टेस्ट और ब्रेन मैपिंग टेस्ट को लेकर विचार किया जा रहा है। जून के शुरुआत में neet यूजी परीक्षा में ग्रेस मार्क्स का विवाद शुरू होता है। 13 जून को सुप्रीम कोर्ट फिर से परीक्षा का आदेश देता है। 10 दिनों के अंदर 1563 छात्रों के लिए री एग्जाम कराया जाता है। 6 स्पेशल एग्जामिनेशन सेंटर में ये प्रक्रिया पूरी होती है और अब नए सिरे से नतीजों का इंतजार जारी है। लेकिन ग्रेस मार्क्स को लेकर चल रहे विवाद के बीच पटना में बड़ा खुलासा होता है। पेपर लीक विस्फोट की गूंज पूरे देश में सुनाई देती है। गिरफ्तारियों का दौर चलता है और जिस nta ने 6 मई को ऑफिशियल स्टेटमेंट जारी कर पेपर लीक से इनकार किया था, उसके मुखिया महज 16 दिनों बाद अपने पद से हटा दिए जाते हैं। neet paper leak मामले में एक तरफ सरकार कड़े कदम उठा रही है तो वहीं दूसरी तरफ जांच एजेंसियां भी एक्शन में है।
Bihar और झारखंड से अब तक 19 लोगों को गिरफ्तार किया जा चुका है। पहले 4 अभ्यर्थी, 6 पेपर लीक गिरोह के सदस्य और 3 अभिभावक गिरफ्तार हुए थे और अब देवघर में 6 लोगों को गिरफ्तार किया गया है। बताया जा रहा है कि सभी संजीव मुखिया गैंग के सदस्य हैं। वहीं सीबीआई ने अब पूरे मामले की जांच शुरू कर दी है। इसके बाद bihar और गुजरात में दर्ज केस को टेक ओवर करने के बाद नया मुकदमा दर्ज किया जाएगा और गिरफ्तार किए गए सभी आरोपियों से पूछताछ होगी। वहीं इस मामले में सियासत भी जारी है। tejashwi yadav केंद्र सरकार के फैसलों को पवन खेड़ा सरकार की क्षमता पर सवाल उठा रहे हैं।
एक इनका सबसे अहम जो मुखिया है, संजीव मुखिया करके है। अब हम जांच एजेंसियों से अपील है कि संजीव मुखिया की जांच करें।
ये सरकार एग्जाम नहीं करा पा रही है। नौजवानों के बीच ये सरकार अपना विश्वास पूरी तरह से खो चुकी है। जो शिक्षा मंत्री आज से 4 दिन पहले nta को क्लीन चिट दे रहे थे, अब nta के डायरेक्टर जनरल जो एग्जाम्स के हैं उनको हटा रहे हैं।
पेपर लीक को लेकर इस पूरे खुलासे से छात्रों में काफी नाराजगी है। इस मामले में सख्त कार्रवाई के साथ साथ भविष्य में पारदर्शी तरीके से परीक्षा आयोजित करने के लिए सरकार और जांच एजेंसियों को कठोर कदम उठाने होंगे। Bureau report, Zee Media.